हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Anupriya. दोस्तों, हमारे अंडर आर्म्स के हेयर प्रॉब्लम से आजकल हम बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं, जिससे कि हम अपने हाथों को खुलकर नहीं उठा पाते, साथ ही हम स्लीवलेस पहनते हैं तब भी हमारे हाथों को नहीं उठा पाते। इन हेयर्स को रिमूव करने के लिए हम अलग अलग क्रीम्स व अलग अलग शेविंग्स का यूज़ करते हैं, लेकिन रिज़ल्ट बहुत ही बुरा होता है। इससे हमारी जो स्किन है वो बिल्कुल ही काली पड़ जाती है, हमारे अंडर आर्म्स काले हो जाते हैं, साथ ही हमारे जो अंडर आर्म्स की बदबू है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। और हम जो क्रीम्स वगैरह से जो बालों को शेव करते हैं, जो बालों को हटाते हैं, वो अगली बार और भी ज़्यादा आते हैं। इन सारी प्रॉब्लम से जूझ रही मेरे सारे फ्रेंड्स के लिए आज मैं एक ऐसा वीडियो लेकर आ गई हूँ जो बिल्कुल ही इजी है। दोस्तों, आपको ये सुनकर बहुत ही खुशी होगी कि ये जो रेमेडी है ये बिल्कुल ही ईजी है और इसे आप घर पर इजीली बना सकते हो, ये बिल्कुल ही नेचुरली है। तो दोस्तों, इस रेमेडी को यूज़ करने के बाद में आपको इन सारी झंझटों से छुटकारा मिलने वाला है। ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है और आपको इससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस रेमेडी को। तो सबसे पहले मैंने लिया है एक पैन और उसमें मैं डाल रही हूँ एक कप पानी। अब मैं उसे अच्छे से गर्म कर लूँगी। गर्म करने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ शुगर यानी शक्कर। ये हमारे किचन में अच्छी तरीके से अवेलेबल हो जाती है, बहुत ही इजीली मिल जाती है हमें। तो मैं दो से तीन चम्मच अपनी क्वांटिटी के हिसाब से इसमें डाल लूँगी। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हनी यानी शहद ऐड कर रही हूँ। मैं दो से तीन टीस्पून इसमें हनी ऐड करूँगी। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं फ्रेंड्स तो आप इसमें ज़्यादा शुगर और ज़्यादा हनी भी ऐड कर सकते हैं। ये बिल्कुल ही नेचुरल है। हनी आपकी स्किन को लाइटन ब्राइटन बनाएगी, जो आपके अंडर आर्म्स काली हो जाती है उन स्किन को ये डार्कर स्किन को हटाएगी, साथ ही आपके पसीने और स्मेल की प्रॉब्लम को भी दूर करेगी और ये बहुत ही अच्छी तरीके से आपकी स्किन को कवर करेगी। अब मैंने लिया है एक आधा कटा हुआ नींबू। नींबू भी हमारे घर में इजीली अवेलेबल हो जाता है। तो आधे कटे हुए नींबू को मैं इसमें अच्छी तरीके से स्क्वीज़ करूँगी। इसका जो जूस है मैं इसमें निकाल लूँगी। दोस्तों, नींबू ऐड करना आपको कंपलसरी है, आपको इसे ऐड करना है इसमें। नींबू दोस्तों हमें इसमें इसीलिए ऐड करना है क्योंकि ये हमारी इस रेमेडी को और भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव बनाएगा और भी ज़्यादा कारगर बनाएगा। इससे हमारे अंडर आर्म्स में होने वाले सारे इन्फेक्शन भी दूर होंगे, साथ ही हमारी स्किन को लाइटन ब्राइटन करेगा और हेयर को रिमूव करेगा अच्छे से। अब इस मिक्सचर को हम अच्छी तरीके से उबाल लेंगे। आपको इसे तब तक उबालना है दोस्तों जब तक कि इसका जो क्वांटिटी है वो हाफ नहीं हो जाती, ये बिल्कुल ही एक क्रीम फॉर्म में नहीं आ जाता, तब तक आपको इसे उबालना है। अब ये थोड़ा सा पतला है, हमें इसे थोड़ी देर और उबालना है। ये बहुत ही अच्छी तरीके से एक काढ़ा इसका बन जाएगा। एक इसका जो थिकनेस है वो अच्छी तरीके से मोटाई में हो जाएगी, तब हमें क्या करना है दोस्तों, इसका यूज़ करना है। तो आप देख सकते हैं कि धीरे धीरे ये कितना मोटा होता जा रहा है धीरे धीरे इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो हार्ड होती जा रही है। तो दोस्तों अब हमें क्या करना है, जब ये इस कंसिस्टेंसी में आ जाए तो इसे ठंडा कर लेना है और उसके बाद में हमें इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए दोस्तों, हमें ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है। इस तरीके की कंसिस्टेंसी होने के बाद इसे ठंडा कर लें। आप देख सकते हैं मैंने इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसकी जो कंसिस्टेंसी है पहले से और भी ज़्यादा गाढ़ी हो गई है इस तरीके से। दोस्तों आप देख सकते हो कि ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होने वाला है, क्योंकि ये दिखने में भी इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव लग रहा है। साथ ही जब आप इसे यूज़ करेंगे तो आपको रिज़ल्ट हंड्रेड एंड वन परसेंट मिलने वाला है। तो आपको इसे बहुत ही अच्छी तरीके से और बहुत ही सावधानी से आपको इसे यूज़ करना होगा, जिससे कि बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों इस रेमेडी को आपको क्या करना है, एक वैक्स की तरह ये बन जाएगा, वैक्स की फॉर्म में ये बन जाएगा। और इसकी सबसे अच्छी बात ये है कि ये बिल्कुल इजी तरीके से ठंडा, जल्दी से ठंडा नहीं होगा। इसे आप बहुत देर तक भी रख सकते हैं और उसके बाद आपको वैक्सिंग की तरह इसे यूज़ करना है और अपने बालों को रिमूव कर लेना है। इससे बहुत ही जल्दी इजी तरीके से आपके बाल रिमूव हो जाएंगे, साथ ही आपको इरिटेशन नहीं होगा। आपकी जो अंडर आर्म्स है वो बिल्कुल खिली खिली और ब्यूटीफुल और वाइटनिंग लगेगी। आपकी जो अंडर आर्म्स की सारी जो डार्कनेस है वो भी रिमूव होगी। साथ ही आपको इससे इसे अपने हाथों पैरों पर भी अप्लाई कर सकते हैं, जहाँ पर भी आपको अनवांटेड हेयर की प्रॉब्लम है आप हटाना चाहती तो आप इस तरीके से हटा सकती हैं, बिल्कुल ही ईजी वे में। घर पर ही ईजी तरीके से आप इस वैक्स को तैयार कर सकती हैं। यह आपकी स्किन को लाइट एंड ब्राइटन बनाएगा, साथ ही आपके सारे कालेपन को भी ये दूर करेगा और अनवांटेड हेयर को आने से रोकेगा। तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो कैसा लगा लाइक एंड कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही मेरे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकन को कर दीजिएगा प्रेस, जिससे कि लेटेस्ट और नई नई वीडियो सबसे पहले आपके पास आ जाए। सो फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।